हेलो गाइस, आज मैं आपके लिए एक new drama My Calorie Boy की एपिसोड वन की एक्सप्लेनेशन लेकर आ गई हूँ। इसका स्टार्ट यहाँ से होता है कि सबसे पहले हमें हमारी फीमेल लीड रोल दिखाई जाती है जिसका नाम शो जिंग जिंग होता है। वो एक लड़के को लव लेटर देने जाती है जिसे वो लाइक करती होती है, उसका नाम गाउसन होता है। और जब भी वो उसको लव लेटर देने लगती है तो बास्केटबॉल उसके सर पर आ लगती है और इकट्ठी इतनी ज़्यादा बॉल्स उस पर आ रही होती हैं जिस पर हमें पता लगता है कि ये सिर्फ एक ख्वाब होता है। और उसकी मॉम उसको पिलो मार मार के School के लिए उठा रही होती है जिस पर वो कहती है कि मैं उठ गई हूँ। और जब वो School जाने लगती है तो उसकी मॉम पूछती है कि क्या तुम इस बार टेस्ट में पास हो गई हो, जिस पर वो कहती है मॉम इतना अच्छा मौसम है, आप कैसी बातें कर रही हैं, और ये कहकर वहाँ से भाग जाती है। और जब School के लिए जा रही होती है तो रास्ते में रुककर एक जगह बन खाने लगती है जिस पर शॉप वाला कहता है कि बन खत्म हो गए हैं। और फिर वो जब थोड़ा आगे जाती है तो एक लड़का बैठकर काफी ज्यादा चीजें खा रहा होता है और शो जिंग जिंग उससे कहती है कि क्या मैं तुम्हारे पास बैठ जाऊं, और उस लड़के का नाम कोंग जाओ वे होता है, जिस पर वो उसको साथ बैठने की परमिशन दे देता है। फिर वो उसको कहती है कि क्या तुम मुझे थोड़ा सा खाना दे दोगे, मैं तुम्हें इसकी पेमेंट दूंगी। जिस पर वो कहता है कि क्यों, और वो कहती है कि मैं तुम्हें इसकी डबल पेमेंट कर दूंगी। और वो कहता है कि खाने की भी एक रूह होती है और मैं इसको बेचना नहीं चाहता, जिस पर वो उठकर जाने लगती है। और वो काफी हेल्दी होता है तो वो उस जगह से गिरने लगता है क्योंकि उस जगह से शो जिंग जिंग उठ जाती है और वो उसको साथ पकड़ के नीचे गिर जाता है। और जहाँ पर वो गिरते हैं वहाँ पर उस शॉप वाले ने अपने एक बैनर पर ग्लू लगाई होती है जिसकी वजह से वो दोनों वहीं पे चिपक जाते हैं। और फिर वो दोनों उस बैनर के साथ ही School जा रहे होते हैं, जिस पर रास्ते में जाते हुए शो जिंग जिंग को वो लड़का दिखाई देता है जिसे वो लाइक करती होती है और उसे देखकर वो वैसे ही दूसरी तरफ फेस कर लेती है। कोंग जाओ उसे कहता है कि वो तो कब से चला गया, जिस पर वो इस तरफ फेस कर रही होती है और वैसे ही गाउसन सामने से आकर खड़ा हो जाता है और कहता है कि सप्ली रूम में कुछ एक्स्ट्रा यूनिफॉर्म होते हैं, वहां जाकर चेंज कर लेना। जिस पर हमें अगले ही सीन में वो दोनों उस रूम में दिखाई जाते हैं जहां पर वो सर भी इन पर हंस रहा होता है और फिर इन दोनों से इनका साइज पूछता है, जिस पर कोंग जाओ का साइज काफी बड़ा होता है और वो सर कहता है कि ये साइज यहाँ पर नहीं मिलेगा। जिस पर शो जिंग जिंग की क्लास फेलो आती है जिसका नाम भी शो जिंग जिंग ही होता है और वो सर से आकर एक काम कहती है, जिस पर सर उसके काम के लिए उठकर जाता है। और फिर शो जिंग जिंग शो जिंग जिंग से पूछती है कि तुम यहाँ पर क्यों आई हो, और वो कहती है कि इसी से पूछो। जिस पर वो बताता है कि मैं यहाँ पर एक्स्ट्रा यूनिफॉर्म लेने आया हूँ और मेरे साइज का यहाँ पर यूनिफॉर्म नहीं है। जिस पर वो कहती है कि मैं तुम्हारी मदद कर सकती हूँ और वो इतना खुश होता कहता है thank you. जिस पर हमें अगले सीन में दिखाया जाता है कि जाओ ने किसी और कलर में अपना साइज पहना होता है और फिर उस लड़की को जाते हुए पूछता है कि तुम्हारा नेम क्या है, जिस पर वो अपना नेम शो जिंग जिंग बताती है। और जब शो जिंग जिंग अंदर से आती है तो वो कहता है कि तुम्हारा नाम भी शो जिंग जिंग है और उसका नाम भी, जिस पर वो कहती है कि मैं नहीं उसको जानती, अब मुझसे बात ना करना, और वहां से चली जाती है। जिस पर वो अपनी सारी बात अपनी दोस्तों को बता रही होती है और इस पर उसकी दोस्तें कहती हैं कि जाओ गाउसिन से थैंक्स कहकर आओ, जिस पर वो गाउसिन के पास जाती है और उसे थैंक्स कहती है। इतने में क्लास स्टार्ट हो जाती है, जिस पर शो जिंग जिंग अपनी जगह पर जाकर बैठ जाती है और टीचर उनको बताती है कि आप लोग के लिए दो अनाउंसमेंट्स हैं। पहली के आप लोग की क्लास में एक न्यू बच्चा आया है, जिस पर वो बच्चा एंटर होता है और वो कोई और नहीं कोंग जाओ वे होता है, जिस पर उसकी दोस्तें कहती है कि जिस लड़के की तुम बात कर रही थी वो ये वाला है, और वो हाँ पर सर हिलाती है। और फिर वो लड़का अपना इंट्रोडक्शन करवाता है और टीचर भी साथ बता रही होती है कि पिछले स्कूल में फर्स्ट आया था, जिसे सुनकर काफी बच्चे हैरान होते हैं। और फिर मैम कहती है कि आप लोग की क्लास रीअरेंज होगी और आप लोग की जगह दोबारा से बदली जाएगी, जिस पर सारे बच्चे बाहर चले जाते हैं और एक एक करके मैम सब बच्चों को अंदर बुला रही होती है। और लास्ट में फिर से शो जिंग जिंग और कोंग जाओ बचते हैं, जिस पर पहले शो जिंग जिंग को बुलाया जाता है और उसके साथ एक जगह बची होती है जहां पर कोंग जाई आकर बैठ जाता है। और फिर कोंग जाई को उनके पिछले टेस्ट मिलते हैं, जिस पर कोंग जाई के इंग्लिश में कम मार्क्स होते हैं और एक जगह उसकी गलत गलती निकाली होती है, बल्कि वो बिल्कुल ठीक होता है, जिस पर कोंग जाई उसे कहता है कि ये बिल्कुल ठीक सेंटेंस है। और फिर हमें अगले सीन में दिखाया जाता है कि वो ठीक करवाने के लिए सर के पास पहुंचे होते हैं और सर कहता है कि तुम्हें कैसे पता है कि ये ठीक है, जिस पे वो कहता है कि मैंने ये पढ़ा था और वो नेट से चेक करता है तो वो बिल्कुल ठीक होता है, जिस पर शो जिंग जिंग को टू मार्क्स एक्स्ट्रा मिल जाते हैं। मार्क्स सही करवाने के बाद जब टीचर आकर बताती है कि इस बार सबसे लास्ट में आने वाली बच्ची शो जिंग जिंग नहीं है बल्कि दूसरा बच्चा, जिस पर शो जिंग जिंग इतना खुश होती है कि शुक्र है इस बार मैं नहीं हूँ। और फिर मैम शो जिंग जिंग से कहती है कि तुम अपनी जगह अपनी मर्जी से चेंज कर सकती हो, जिस पर शो जिंग जिंग कहती है नहीं मैम, मैं अब अपनी जगह नहीं चेंज करना चाहती, मैं अब इसके साथ ही बैठा करूंगी। और फिर उसको एक स्टिकर देती है जो शो जिंग जिंग खुद बनाती होती है और पीछे उसके साइन कर देती है और कहती है कि कल को अगर मैं फेमस हो गई तो इसकी काफ़ी ज़्यादा वैल्यू हो जाएगी। और कहती है कि क्या तुम स्कूल में जल्दी आ सकते हो, जिस पर वो कहता है क्यों, और वो कहते हैं कि मैं तुम्हारा होमवर्क कॉपी करके लिखना चाहती हूँ। और फिर हमें कोंग जाओ ब्रेक में एक जगह बैठा दिखाई देता है, जिस पर वहां से शो जिंग जिंग दूसरी क्लास फेलो गुजरी होती है और वो उसे रोककर बातें वगैरह करना शुरू हो जाता है, क्योंकि वो उसको पहली नज़र में ही पसंद आ गई थी। और जब उसको एक कोल्ड ड्रिंक दे रहा होता है तो वो उसको मना करी होती है, जिस पर वो उसके हाथ में एक ब्रेसलेट देखता है और कहता है कि ये तुम हो, जिस पर शो जिंग जिंग पूछती है कि कौन हूँ मैं, तुम मुझे जानते हो, जिस पर वो कहता है कि नहीं नहीं कुछ नहीं। और फिर वो बताती है कि कल बास्केटबॉल का मैच है और मुझे उसे देखने के लिए जाना है, जिस पर वो कहता है कि तुम्हें बास्केटबॉल खेलने वाले लड़के पसंद है, और वो कहती है कि हाँ हर किसी को वही लड़के पसंद होते हैं। जिस पर वो पूछता है कि क्या मैं भी बास्केटबॉल खेल सकता हूँ, मेरा वेट तो इतना ज़्यादा है, जिस पर वो कहती है कि हंड्रेड के जी वाले भी बास्केटबॉल खेल सकते हैं। और ये कहकर वहाँ से चली जाती है।
जिस पर शो जिंग जिंग कराटे रूम में दिखाई जाती है, जहां पर वो अपनी दोस्तों को बता रही होती है कि आज टीचर ने मुझे सीट चेंज करने का कहा तो मैंने नहीं की, जिस पर वो कहती है कि तुम्हें करनी चाहिए थी, तुम्हें गाउसिन के पास कोई जगह लेनी चाहिए थी, जिस पर वो उसको काफी ज्यादा बातें सुना रही होती हैं। और फिर शो जिंग जिंग एक एक्स्ट्रा क्लास में बैठी होती है जो उसके सर ही ट्यूशन पढ़ाते होते हैं और वहाँ पर टेस्ट दे रही होती है, जिस पर वो वहाँ से जाने लगती है और उसका सर आगे से आ जाता है और फिर सर उन दोनों को सबसे फर्स्ट बेंच पर बिठा देता है। और फिर हमें अगले सीन में कोंग जाओ दिखाया जाता है जो खाते हुए एक लड़की के प्रोफाइल देख रहा होता है और उसमें वही ब्रेसलेट वाली पोस्ट होती है और वो कहता है कि ये तुम हो, जिस पर हमें उसका एक पहले का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर वो बहुत स्मार्ट होता था और वो उसी लड़की शोंग जिन जिन के साथ खाना खाने के लिए आया होता है। और तब वो उस लड़की से पूछता है कि तुमने ये अजीब सी ब्रेसलेट कहाँ से ली है, जिस पर वो बताती है कि ये मैंने खुद बनाई है। और उस बात को याद करते हुए वो इतना खुश होता है कि मुझे फाइनली वो लड़की मिल गई। और फिर हमें अगले दिन शो जिंग जिंग के साथ कोंग जाओ दिखाया जाता है, जिस पर वो उससे एक फेवर मांग रहा होता है और उसके बदले में उसको अपना होमवर्क कॉपी करने के लिए देता है, जिस पर वो मान जाती है। और फिर हमें अगले सीन में दिखाया जाता है कोंग जाओ बास्केटबॉल का प्लेयर बनने के लिए जाता है और वहां जाकर कहता है कि मैं भी आप लोग की टीम में आना चाहता हूँ, जिस पर वो कहते हैं कि तुम पहले अपना डेमो दो। और फिर वो गाउसन के मुकाबले में खेलता है और गाउसन से काफी ज्यादा अच्छी खेल रहा होता है क्योंकि गाउसन उसको बिल्कुल भी बॉल डालने से नहीं रोक पा रहा होता। फिर गाउसन उसको अपनी टीम में रख लेता है। और फिर से जब शो जिंग जिंग अपनी ट्यूशन सर की क्लास में होती है और फिर से जब सर टेस्ट ले रहा होता है तो सर का फेस नीचे होता है, जिस पर शो जिंग जिंग एक पिक पेपर की उतार कर कोंग जाई को भेजती है, जिस पर कोंग जाई अपनी टीम के साथ बाहर खेलने के लिए जा रहा होता है। जैसे ही मैसेज की आवाज़ सुनता है तो वापस मुड़कर आता है और उसकी टीम चली जाती है और आकर उसका मैसेज देखता है और उसके पेपर को एक जगह लिखकर उसको पिक्स भेज देता है, जिस पर शो जिंग जिंग उस सारे पेपर को कॉपी करके लिख देती है और लिखने के बाद सर को सबमिट करवाती है, जिस पर सर वहीं पर कुछ क्वेश्चन चेक करता है। और फिर शो जिंग जिंग सर से पूछती है कि क्या मैं जा सकती हूँ, जिस पर सर उसे परमिशन दे देता है और वो वैसे ही जा रही होती है, जिस पर सर उसे वापस से बुलाता है। उसको डर लग रहा होता है कि पता नहीं अब सर मुझसे क्या कहेंगे और सर ने सिर्फ उसको ये कहना होता है कि तुमने अपनी चीजें नहीं लेकर जानी, जिस पर वो अपनी सब चीजें भी वहां से ले जाती है। और दूसरी तरफ बास्केटबॉल का मैच चल रहा होता है, जहां पर डांस करने वाली लड़कियों में शो जिंग जिंग भी होती है क्लास फेलो। और वैसे ही क्लास के बाद शो जिंग जिंग अपने घर जाती है और उसकी मॉम का एक खाने पीने वाला होटल होता है, जिस पर वो वहां जाकर एक टी बनाती है और जल्दी से बना कर लाती है और अपनी दोस्तों के साथ मैच देखना स्टार्ट हो जाती है, जिस पर जब मैच में ब्रेक आती है तो शो जिंग जिंग जल्दी से जाकर गाउसन को।
अपनी बनाई हुई कॉफ़ी देती है, जिस पर वहाँ शो जिंग जिंग दूसरी भी आ जाती है और उसको वो भी पीने के लिए कुछ देती है, जिस पर गाउसन दोनों को देखकर शो जिंग जिंग से पूछता है कि तुम्हारे पास ये क्या है, जिस पर शो जिंग जिंग बताती है कि ये रेड बीन मिल्क टी है, जिस पर वो कहता है कि मैं इसको पीऊंगा और वो उससे वो टी ले लेता है, जिस पर शो जिंग जिंग अपनी जगह पे बैठकर बहुत खुश हो रही होती है। और जब गाउसन उसकी तरफ देखता है क्योंकि उसके पेट में दर्द हो रही होती है और शो जिंग जिंग को लगता है कि शायद ये मुझे प्यार से देख रहा है और वो उसको आगे से हार्ट बनाकर दिखाती है और गाउसिन कह रहा होता है कि इसकी वजह से आज मेरी ये हालत हुई हुई है और वो एक जगह जाकर बैठ जाता है और अपनी जगह कोंग जाओ वे को भेजता है, जिस पर कोंग जाओ वे एक पाउडर अपने ऊपर गिराकर जल्दी से खेलने के लिए जाता है और काफी अच्छा खेल रहा होता है और एक लास्ट बॉल होती है, अगर ये छोड़ दे तो मैच हार जाएगा, अगर इसने गोल में डाल ली तो मैच जीत जाएगा, जिस पर वो गोल में डालने ही वाला होता है और यहीं पे हमारी एपिसोड खत्म हो जाती है। सो गाइज, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, मेरी वीडियो को लाइक करना और मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना। इंस्टाग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। And thanks for watching.